Hello students, welcome to the Future Academy. We are here for your better future. Let's learn, let's start the video. So आज के इस सेशन में हम स्टैंडर्ड टेन हिंदी सब्जेक्ट में चैप्टर नंबर ट्वेल्व है आपका एक नई शुरुआत और उसी चैप्टर का exercise देने वाले हैं। ये part टू है। पार्ट वन हमने ऑलरेडी पढ़ लिया है तो उसका वीडियो यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल है। अगर आपने नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन दिखाई दे रहा है, वहाँ पे क्लिक करोगे तो इस चैप्टर की भी लिंक मिल जाएगी। ये जो एक नई शुरुआत जो है उसकी लिंक मिल जाएगी, प्लस exercise का जो पार्ट वन है उसकी भी लिंक मिल जाएगी, ठीक है। और एक और बात बतानी थी कि जो हमारे चैनल पर जो स्टूडेंट्स पढ़ने आते हैं उसमें से 92 परसेंट स्टूडेंट्स जो है बिना सब्सक्राइब किए ही देख रहे हैं वीडियोस। लास्ट टाइम मैंने अनाउंसमेंट किया था तो वन परसेंट थोड़ा इंक्रीज़ हुआ है। तो प्लीज़ गाइस सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, सपोर्ट कीजिए, आपके सपोर्ट की हमें ज़रूरत है। चलिए अभी हम आगे बढ़ते हैं और आज part टू में देखते हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पे हम देखेंगे, निम्नलिखित प्रश्नों के चार पांच वाक्यों में उत्तर लिखिए। तो ये विस्तार से उत्तर आपको देना है। पहला यहाँ पे है, ऊर्जा के बारे में संक्षेप में बताइए। तो आपको शॉर्ट में थोड़ा सा ऊर्जा के बारे में लिखना है। उत्तर आप ऐसे लिख सकते हो कि ऊर्जा का अर्थ है कार्य करने की क्षमता। ऊर्जा की सिंपल डेफिनेशन अगर हम कहें, उसकी व्याख्या अगर हम कहें तो कार्य करने की क्षमता जो है उसको ऊर्जा कहा जाता है। ऊर्जा कई प्रकार की होती है। ऊर्जा की विशेषता यह है कि इसे हम उत्पन्न नहीं कर सकते। इसी प्रकार ऊर्जा कभी नष्ट भी नहीं की जा सकती, पर आवश्यकता अनुसार ऊर्जा को दूसरे रूप दिया जा सकता है, यानी उसका स्वरूप परिवर्तित किया जा सकता है। जैसे विद्युत ऊर्जा को आणविक ऊर्जा में परिवर्तित किया जा सकता है और आणविक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जा सकता है। यानी ऊर्जा एक रूप में से दूसरे रूप में जाती है, ऐसा हम इन शॉर्ट कह सकते हैं। उसको हम नष्ट नहीं कर सकते और उत्पन्न भी नहीं कर सकते। और डेफिनेशन पहले लिखनी है कि ऊर्जा का अर्थ होता है कार्य करने की क्षमता। तो ये था पूरा संक्षेप में आपने ऊर्जा के बारे में ऐसे लिखना है। Then next number two पे चलते हैं अब हम। लेखक की दृष्टि से मनुष्य को एक स्थान से दूसरे स्थान पर कैसे भेजा जा सकता है। यहाँ पे आपको पता है कि प्रोफेसर जो रामेश है उनका ये ड्रीम प्रोजेक्ट होता है, मनुष्य को एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजना। तो कैसे भेजा जा सकता है उसके बारे में आपको यहाँ पे लिखना है। उत्तर आप ऐसे लिख सकते हो। विज्ञान के सिद्धांत के अनुसार किसी भी वस्तु को उसके मूल तत्वों में तोड़ा और उन मूल तत्वों को आपस में जोड़कर उसके मूल स्वरूप में प्राप्त किया जा सकता है। लेखक की दृष्टि से मानव शरीर भी विभिन्न प्रकार के तत्वों से मिलकर बना है। पांच तत्वों से मानव शरीर बना हुआ है। इसलिए मानव शरीर को मूल तत्व में विभक्त कर उसे विशेष प्रकार की तरंगों में परिवर्तित करके एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजा जा सकता है और उससे मूल स्वरूप में भी प्राप्त किया जा सकता है। यानी उनका कहना था कि जैसे साइंस में अलग-अलग चीज़ों को उसके मूल तत्वों से तोड़कर किसी इंस्ट्रूमेंट के ज़रिए एक जगह से दूसरी जगह पर भेजकर वहाँ पे उसको इकट्ठा करके वापस पाया जा सकता है। तो मानव शरीर को भी किया जा सकता है, ऐसा उनका मानना था प्रोफेसर रामेश का। और वो कहते हैं कि इंसान का जो शरीर है, मानव शरीर जो है वो विभिन्न प्रकार के तत्वों से मिलकर ही बना हुआ है। तो इसको भी ऐसे विभक्त करके विशेष प्रकार की तरंगों में तब्दील करके, बदल के, परिवर्तित करके एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजा जा सकता है। तो इस तरीके से उन्होंने एक मनुष्य के एक स्थान से दूसरे स्थान पर कैसे भेजा जा सकता है, तो इसके बारे में आपको इतना लिखना है, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं नंबर थ्री पे। प्रोफेसर रामेश के साथ प्रोफेसर माधवन की पहली मुलाकात कब और कैसे हुई थी? उन दोनों की मुलाकात कैसे हुई थी, इसका उत्तर आप ऐसे लिख सकते हो। गर्मियों के दिन थे, प्रोफेसर माधवन प्रोफेसर रामेश की जिगरे दोस्त आनंद मेहता का सिफारिशी पत्र लेकर पहली बार प्रोफेसर रामेश की लैब में उनसे मिलने आए थे। यानी सिफारिशी पत्र लेकर प्रोफेसर माधवन होते हैं वो आनंद मेहता जो प्रोफेसर रामेश के फ्रेंड होते हैं, जिगरी दोस्त होते हैं, उनका सिफारिशी पत्र लेकर पहली बार मिलने आते हैं। तब प्रोफेसर रामेश अपने कंप्यूटर पर झुके हुए थे। तब कैसी कंडीशन थी वो बताया गया कि उनकी ऑफिस में वो कंप्यूटर की तरफ झुक कर बैठे हुए थे। प्रोफेसर माधवन का परिचय जानने के बाद प्रोफेसर रामेश ने उन्हें सहर्ष अपने साथ काम करने की अनुमति दे दी थी। इस प्रकार इन दोनों की मुलाकात पहली बार हुई थी। ओके, तो ये पूरी मुलाकात आपको याद रखनी है, शायद एग्जाम में पूछा जाए तो आपको पता होना चाहिए कि क्या कंडीशन थी उस वक्त, ठीक है। अभी यहाँ पे विस्तार से उत्तर सिर्फ तीन ही है तो हमने वो देख लिए हैं। अब आगे बढ़ते हैं ग्रामर की तरफ। पहला है यहाँ पे विरोधी शब्द दीजिए। चलिए देखते हैं कौन कौन से शब्दों का आपको अपोजिट लिखना है। पहला है सामान्य, शुरुआत, असंभव, शक्तिशाली, आनंद और जटिल। सामान्य का अपोजिट क्या होगा? तो होता है असामान्य, शुरुआत का होता है अंत, असंभव का संभव होता है, शक्तिशाली तो होता है शक्तिहीन, आनंद का होता है विषाद, दुखी कह सकते हो आप, और जटिल का होता है सरल। जटिल मतलब मुश्किल काम और सरल यानी इजी होता है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे है आपका भाववाचक संज्ञा बनाइए। पहला है मानव, अपना और है बच्चा। तो मानव का भाववाचक संज्ञा क्या होगा? तो मानव का होता है मानवता, अपना का होता है अपनापन और बच्चा का बचपन। तो ये हो गई आपकी भाववाचक संज्ञाएं। देन यहाँ पे दिया गया है कर्तृवाचक संज्ञा बनाइए। कर्तृवाचक में आपको कर्ता कौन होता है वो ढूंढना होता है। तो यहाँ पे पहला विज्ञान, सेकंड है इतिहास, देन विश्लेषण और है कमांड। तो विज्ञान किससे बनता है? तो आता है विज्ञानी, जो विज्ञानी है उनसे विज्ञान बनता है। इतिहास तो कौन है? इतिहासकार जो होते हैं उनसे इतिहास बनता है। विश्लेषण कौन करता है? तो आएगा विश्लेषक।
कर्ता ढूंढना है, कर्तुवाचक बनाना है, इसलिए विश्लेषक होता है। कमांड कौन देगा? तो कमांडर। ठीक है, तो ये हो गए आपके कर्तुवाचक संज्ञा। फिर आता है आपका विशेषण बनाइए, तो जो शब्द दिए उसका आपको विशेषण बनाना है। पहला है शरीर, फिर है क्षण, आनंद और है वास्तव। तो शरीर का विशेषण क्या होगा? तो शारीरिक। क्षण का क्या होगा? क्षणिक। आनंद का क्या होगा? आनंदित। और वास्तव का विशेषण आपको आंसर में लिखना है। कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिए वास्तव का विशेषण क्या होगा, फिर मैं आपको वहाँ पे आंसर दूंगी। ठीक है, तो ये थे सारे आपके exercise के questionanswers, हमने सारे लिख लिए हैं। अगर आपको कोई भी क्वेरी है वीडियो रिलेटेड या फिर किसी चैप्टर के रिलेटेड तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, इसका आंसर भी लिखिएगा। फिर मैं आपको लास्ट में कमेंट सेक्शन में आंसर दूंगी कि किसका आंसर सही है, किसका आंसर गलत है। Thank you so much all of you for joining this session. Video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Please like, share and subscribe this channel. This is a future academy. मिलते हैं नए सेशन में नए वीडियो के साथ। तब तक take care all of you, bye.